देखिए, जिगरा तो मानना पड़ेगा भाई एलविश यादव का। कल 15 सितंबर को Munnawar Faruqui के टीम में और एलविश यादव के टीम में मैच चालू था भाई साहब स्टेडियम में, और ईसीएल का मैच चल रहा है, आप सबको तो भली भांति मालूम ही होगा। और उस मैच के दौरान पुलिस को ये जानकारी मिली कि एलविश यादव को किसी ने ये धमकी दिया है कि भाई स्टेडियम में ही जो है वो शूट कर देंगे। अब भाई ऐसी धमकी आप समझ सकते हैं यार, मतलब एक प्लेयर क्रिकेट खेल रहा है स्टेडियम में, कोई किस कोने से उस भीड़ में छुपकर शूट कर दे पता भी नहीं चलेगा। उसके बाद बिना कारण बताए ही पुलिस ने तमाम जो पब्लिक ऑडियंस थी सबको बाहर निकाल दिया, कुछ बहाना लगाकर सारे लोग बाहर इंतजार करते रहे। उसके बाद फिर से जो है क्रिकेट स्टार्ट करवा दिया गया मैच, ठीक है। अब एलविश यादव के लिए सिक्योरिटी दिल्ली पुलिस की एकदम बहुत टाइट हो गई भाई साहब स्टेडियम में। तो बाद में लोगों को बाहर से ये पता चला कि यार अंदर तो मैच स्टार्ट हो गया है भाई साहब, हम लोग बाहर हैं। तो फिर वो लोग हल्ला करने लगे, तो फिर एक डेढ़ घंटा बाद जो है सबको बढ़िया से चेकिंग वेकिंग करवा करके अंदर लिया गया। लेकिन यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि इन सब के बीच में एलविश यादव ने कहीं पर ना अभी तक कोई जिक्र किया है और ना ही एलविश यादव के चेहरे पर कोई घबराहट नजर आया हो। आप सबने देखा होगा कल वाला मैच भी। ये सब कुछ होने के बावजूद भी एलविश यादव का फेस एक्सप्रेशन बिल्कुल ही नॉर्मल था, बल्कि घबराया हुआ था। Munnawar Faruqui जो है, जब ये बात Munnawar Faruqui को पता चली तो भाई साहब वो एलविश यादव से दूर दूर चल रहा था। उसको लग रहा था कहीं इसके चक्कर में मुझे ना निपटा दे कोई, मतलब वो इतना घबराया हुआ था मुनावर फारूकी। बट एलविश यादव को मानना पड़ेगा भाई, जिगरा ज़बरदस्त है, हाँ इसमें कोई शक नहीं है। खैर अभी मैच तो चल ही रहा है और जो सिक्योरिटी है वो एलविश यादव के लिए बहुत टाइट हो चुकी है अब, तो कुछ बिगड़ने वाला है नहीं वैसे। सो आप लोग क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में कमेंट बॉक्स में कहिए। मैं Mahesh Pandey, आप लोग देख रहे थे हमारा YouTube channel. Thank you, love you all.